एक तरफा प्यार में एक चीज अच्छी होती है कि आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि अपने प्यार को कब गुड बाय कहना है। और जब एक कपल के बीच लड़की नाराज हो जाए तो वो अपने मेल पार्टनर से एक्सपेक्ट करती है कि वो खुद गेस करे कि वो नाराज क्यों है। लड़के भी सोचते होंगे, यार हम क्या कोई क्विज शो खेल रहे हैं। ऐसी ही कुछ सिचुएशन से रूबरू कराती है रोमांटिक Korean drama जिसका नाम है weightlifting fairy kim bok-joo, जो आज के यूथ को सेंटर में रखकर बनाई गई है और जो Amazon के miniTV सेक्शन में आप फ्री में देख सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि यह Hindi dubbed वर्जन में भी उपलब्ध है। मैंने ये web series देखी है और इसमें क्या कुछ ऐसा है कि आपको ये देखनी चाहिए, इन्हीं सब पर आज की चर्चा रहेगी। Weightlifting fairy kim bok-joo एक ऐसी web series है जिसमें जीवन के अनेकों रंग भरे हुए हैं। यहाँ सेल्फ सेक्रीफाइस देखने को मिलता है, यहाँ मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण ब्रेकअप देखने को मिलता है, अपने पार्टनर के फैमिली रिलेशंस को बचाने के लिए अहम कदम उठाए जाते हैं, तो कभी कुछ चाइल्डहुड ट्रेजेडी प्यार के रंग में भंग डालने का काम कर जाते हैं। ये कहानी बहुत कॉम्प्लिकेटेड ना होते हुए भी तकरार, फिर प्यार और फिर ब्रेकअप वाले एंगल्स लिए रहती है। हाँ, कोई बड़े ट्विस्ट टर्न्स नहीं हैं, लेकिन कहानी में छोटे-छोटे उतार चढ़ाव ही इस web series को अंत तक देखने के लिए उत्सुकता बनाए रखते हैं। कहानी है kim bok-joo की, जो एक यंग फीमेल वेट लिफ्टर है। अब क्योंकि उसके पिता भी वेट लिफ्टर थे तो वो अपने पिता के पदचिन्हों पर चलने का मन बनाती है और पूरी एकाग्रता से अपनी मंजिल की ओर बढ़ती है। लेकिन इसी दौरान उसकी लाइफ में एंट्री होती है एक और टैलेंटेड स्पोर्ट्समैन नाम जो ह्यूक की, जो एक प्रोफेशनल स्विमर है और अगेन kim bok-joo की तरह उसके भी स्पोर्ट्स में बड़े सपने हैं। दोनों के बीच शुरुआत में तकरार होती है और फिर ये तकरार धीरे-धीरे प्यार में बदलने लगती है। लेकिन अगर एक web series में सब कुछ ठीक-ठाक चलता रहे तो इंटरेस्ट कैसे पनपेगा? तो ऑब्वियसली ये प्रेम कहानी आगे चलकर अनेकों अलग-अलग रीजन से टूटने लगती है। लेकिन ऐसा क्यों हुआ, कौन गलत था, कौन सही, और आखिर में क्या ये एक हो पाते हैं, ये सब जानने के लिए आपको ये खूबसूरत रोमांटिक सीरीज देखनी होगी। Web series का स्क्रीन प्ले अच्छा है। ट्रेनिंग सेंटर में दिखाई गई मस्ती से प्यार में डूबते कपल के बीच हंसी मजाक और रोमांस आपको सीरीज से बांधे रखने में कामयाब रहते हैं। एक समय पर आकर ये सीरीज इमोशनल भी करने लगती है। सीरीज में कोई विलेन नहीं है। हाँ, ग्रे शेड में कुछ कैरेक्टर्स हो सकते हैं, बट ऐसा भी नहीं कि उन्हें देखकर उनसे नफरत होने लगे। सीरीज में अगर कोई विलन है तो वो है सिचुएशंस। आम फिल्मों में देखा गया है कि लास्ट के एक दो एपिसोड्स में, यानी क्लाइमैक्स से कुछ पहले से ट्विस्ट आने लगते हैं और अक्सर क्लाइमैक्स में कुछ सरप्राइजेस देखने को मिलते हैं। इस सीरीज में ऐसा कुछ सरप्राइजिंग नहीं रखा गया है। कहानी प्रेडिक्टेबल होने के बाद भी इस तरीके से आगे बढ़ती रहती है कि आगे क्या होगा जैसे प्रश्न मन में बने रहते हैं। नॉर्मली फिल्मों में कपल्स बहुत कॉमन होते हैं। स्मार्ट, स्ट्रॉन्ग, अच्छी फिजिक वाला लड़का वहीं चाइल्डिश चुलबुली सी लड़की, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता। यहाँ लड़की वेट लिफ्टर है और लड़का स्विमर। इस अनमैच्ड जोड़ी को भी डायरेक्टर ने जिस प्रकार से प्रेजेंट किया है वो बेहतरीन है। ये सीरीज न केवल वेल रिटर्न है बल्कि लीड एक्टर्स के साथ साथ सपोर्टिंग कास्ट का भी बेहतरीन अभिनय देखने को मिलता है। फिल्म के दोनों लीड एक्टर्स के फ्रेनिमी से लवर बनने तक की इंटरेस्टिंग जर्नी और फिर आगे की कहानी नो डाउट आपको एंटरटेन करने का काम करेगी। आज जिस तरह से वायलेंस और सेक्स से भरे web series ओटीटी पर देखने को मिल रहे हैं, उनसे अलग ये क्लीन सीरीज है जिसमें कुछ भी ऐसा नहीं जो आपको अपनी फैमिली के साथ बैठकर देखने पर शर्मिंदा करे। हाँ, ये जरूर है कि ये एक Rom Com सीरीज है जो ऑब्वियसली दोस्तों के साथ आप ज्यादा इंजॉय करेंगे। पूरी सीरीज में बेहतरीन Hindi डबिंग की गई है जो एकदम फील नहीं होने देती कि हम कोई कोरियन सीरीज देख रहे हैं। लाइट बैकग्राउंड म्यूजिक सीन्स को और खूबसूरत बनाते हैं। अभी तक मैंने 14 एपिसोड्स देखे हैं और लगभग एक घंटे के पर एपिसोड्स हैं, तो हर दिन आप इस एपिसोड को सीरीज की तरह देखकर एंजॉय कर सकते हैं। न्यू जनरेशन के यूथ कहानी से रिलेट तो करेंगे ही, साथ ही साथ कुछ मैसेज भी ये सीरीज दे जाती है। तो आप ये web series Amazon website के miniTV सेक्शन में Hindi में देख सकते हैं जो कि बिल्कुल फ्री है। अगर आप ऑलरेडी देख चुके हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये सीरीज आपको कैसी लगी। Have a nice day.